हेला एवरिवन दिसंदीप सोनगरे डायरेक्टर बोपाल अकाडमी यह मैसेज हर एक स्टूडेंट के लिए वो मेरे इंस्ट्यूट से हो यह ना हो हर एक स्टूडेंट के लिए जिनने अभी नीट का पेपर दिया हुआ है गाईज आप लोग ने जितनी भी कोशिश करी समय क हिसाब से आपने बैस दिया है लोगडाउन था उसके पहले और आपका पीपर हुआ शायद बनिगर वाले भी बहुत अच्छे से नहीं पड़ पाए ऑनलाइन क्लासेज में वैसे बहुत अच्छे से समझ में नहीं आपाता क्रैश कोर्स आपने दिया मुझे नहीं पता कु कुछ लोग एक साल का ड्रॉप लेंगे और चले जाएंगे कुछ लोग BSC करेंगे B Forma करेंगे M Forma करेंगे उसके बाद कुछ स्टूडेंट आपको BSC Nursing Girls होंगी तो BSC Nursing करना चले जाएंगे लेकिन अगर आप तीन साल BSC करते हैं तो तीन साल बाद आप क्या करेंगे पहला क टो रुपे लगाने के ता आपको सूचना पड़ेगा मैं आप से किसी तरीके से बाते करें रहा हूं कि हम दुनिया को मॉटिवेट करते हो दुनिया कि हमने भुआ सारे motivating video देखें कि हमें धैरे रखना है हमें patience रखना है जो कमी रहे गई उसको सुधार करना है हमने बहुत सारी इसी बाते करिए बहुत सारे इनों जाने कितने whatsapp, instagram हम ऐसे quotation देखते हैं हमेशा हरसपल motivate के लिए तो क्या आपके दो महिने का crash course recite करेगा कि आप एक doctor बनेंगे नी बनेंगे हमने देखा कि लोग लाखो रुपे mbbs medical college government college के लिए लाखो रुपे पैसे खर्च करने के लिए महंगी से महंगी coaching में पैसे खर्च करते हैं वो पैसे कर्च करने से पहले होता है एक विस्वास और एक उम्मीद कि at the end मुझे वो college चाहिए और उसके लिए मुझे जितना अपने आपको बहतर करने के आउशक तक वो में कुझे करना चाहिए I think so otherwise आप ना अपने तीन साल, चाल साल, पांस साल बाद आप पीछे पलटके देखोगे यार नहीं मुझे एक साल और दो साल तयारी करना तो सायद मुझे उस level की मुझे तयारी करनी थी कुछ बच्चों से आज मैं मिला हूँ बहुत positive थे कि sir हमारा paper crash course के साथ बहुत अच्छा गया है हमने one year अभी अब करीते करेंगे तो हमें believe it का paper निका लेगे हम यही जो mentality के paper बहुत tough होता है निका इसी को change करना है तो अब यहां से बात समझ में आती है कि कछ लोग give up कर देंगे छोड़ देंगे चीज़े तयारी करना और वो सीधे एक plain BSC private में BSC nursing या B-forma 3-4 साल फिर देने के बाद फिर struggling time निकलेगा या struggle time आज है आज आपको give up नहीं करना है अपने dreams को लेकर continue मेहनत करते रहिए जिस subject में दिक्कत गई है वो consult करे है आप जिस institute में उनसे discuss करिए और अगर आप discuss नहीं करेंगे और 98% हर साल यही करते है नजाने हर institute के अंदर सैकड़ो बच्चे crash course की तयारी करने आते है उस उमीद से सीधी सी बात है 2-3 साल की चीज़े 2 महीने में cover नहीं हो सकती और नहीं वो result तक जा सकती है यह पहले से ही पता होना चाहिए आपको पहले से ही पता होना चाहिए आपको 2-3 साल लगते हैं किसी चीज़ मेरिट में आने के लिए छोटी सी बात एक बच्चा बर्थ लेता है वो चलना नहीं सीख पाता ऐसे नहीं बोलेगे हैं पहले दिन से वो चलने तो आपको एक medical exam निकालना चाह रहे हो लोगों के माहीने में वो tough है तो आप कैसे उम्मिद कर रहे हो कि दो महीने में और हमारे साथ बड़ी दिक्कत कहा है कि हम expectation बहुत रखते हैं महनत कम होती है expectation जादा होती है बहुत सारे बच्चे पढ़ते हैं कुछ बच्चे classes आते हैं उनका mindset घूमने फिरने में रहता है और last में बोलते हैं कि नहीं हमारा paper अच्छा नहीं गया और blame teacher पर institute पर होता है नहीं हम बड़े institute में जाएंगे बड़ा नाम होगा और वहाँ जाके हम पढ़ेंगे आप किसी इंस्टीट में जिस इंस्टीट में best है आप अपनी उपर improve करेंगे मुझे मुझे सीट चाहिए मुझे मेहनत करने क्या वशकता है I think so जो मेरी कमी रह गई है जिस तरीके से मैंने चीज़ों को समझी है उस तरीके से उसे और बहतर करने की कोशिश करनी चाहिए मैं आप सभी से एक request करूँगा आप जिस भी institute से हैं doesn't matter, मुझे कोई फरक नहीं पड़ता आप अपनी study, अपने dreams के लिए continue रखें नहीं तो आप तीन साल बात खुछ सोचो कि करोगी क्या या आपके लिए question mark है अभी अगर आपने उसको detail में नहीं पढ़ा क्या होगा जादा साथा एक साल, दो साल waste होगे वो waste नहीं है हमने कई motivation, कई stories में सुना है कि जो आप का खराब time होता है आपको सिखा के जाता है जब आप fail होते हैं तो उसी से आप सीखते हैं ताकि हम सफल कैसे हो सकें तो हर वेक्ती, हर student, हर parent से और parent से भी आई कहूँगा कि अपने बच्चे पर उम्मीद रखे कि एक साथ, एक खटे वो चीज़े नहीं हो पाती कि हम sudden कहें कि नहीं आप जाईए और continue करिया किसी बच्चे का एक साल drop हो गया कोई बड़ी बात नहीं है अगर चलो BSC करा लोगे करोगे क्या MSC कर लोगे गल्स हैं तो BSC nursing कर लेंगी private में चले जाएंगे 7-8,000 रुपे salary होगी metro share में जाएंगे 15-16,000 और एक बार MBBS की seat मिल गई तो और ऐसा नहीं कि नहीं होता ऐसा नहीं है depends करता institute और student दोनों के उपर कितना positive हम सोचते हैं तो अपने आप से हार होगे thank you so much guys give up नहीं करना यार जिस सोच से जिस उम्मीद से आपने एक target लिया है भले 2 साल लगे कितने लोगों को आप देखते हैं IS बन गए IS बन गए हैं बहुत time दिया है कई लोग life के बहुत time के बाद success होते हैं इस time को आप continue इस चीज में सीखें धीरत से काम लेके अच्छे से सोचें उस वैक्ती से सला लें जो life में उस field में करतिमाल हासिल किया है कुछ अच्छा किया है आप अपने साथ के कलिक फ्रेंड से suggestion मतलो कि भाया क्या करना है हाँ दोस्त क्या करना है हाँ बेहन क्या करना है जिसका खुद future security उससे आप सला लेते है generally ऐसा होता है तो आप उनसे सला लें जिनसे आवशकता है आपको क्या करना चाहिए और यह आपकी life decide करती है क्योंकि graduation, post-graduation करना एक trend है कि हम आप graduate है लेकिन life में उसके बात क्या करना है यह matter करता है थैंक्यू सो मज़ गाई संदीप सोनगड़ी वपाल लाकेट में साइन आउट थैंक्यू